सो, हम आ गए हैं अपने अगले पार्ट में जिसमें हम लोग बात करेंगे Kingdom Protista के बारे में। पिछले लेक्चर में हमने जाना किंगडम मोनेरा को और इस लेक्चर में हम लोग बात करने जा रहे हैं एक अनदर इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग किंगडम के बारे में जिसका नाम है Kingdom Protista. बहुत ही विचित्र किंगडम है एक तरीके का Kingdom Protista. वो क्यों? वो तो आपको पढ़ते पढ़ते सारी चीज़ें इसमें पता ही लग जाएंगी। स्पेसिफिक जैसे हमने आगे भी हम लोग किंगडम्स को पढ़ेंगे ना, तो बहुत सारी चीज़ें हमें उसमें देखने को मिलेंगी जो हाँ हम बोलेंगे कि स्पेसिफिकली किंगडम के अंदर होनी चाहिए। यहाँ हमें कई चीज़ें ऐसी देखने को मिलेंगी जो हमें बाकी सभी किंगडम्स में देखने को मिल रही हैं और इसमें अलग से देखने को मिल रही है। यानी कि विचित्र बात जो ये है कि ये सभी तरह की प्रॉपर्टीज जो है ये शो करते हैं। हम जब जनरल कैरेक्टर्स के बारे में बात करेंगे तो हम ऐसे भी बात करेंगे जहाँ पे कई ऐसे कैरेक्टर्स आए जो प्लांट्स के कैरेक्टर्स के साथ मैच कर रहे हों, या कुछ ऐसे कैरेक्टर्स आए जो एनिमल्स के कैरेक्टर्स के साथ मैच कर रहे हों, या कुछ ऐसे हैं जो फंगस के कैरेक्टर्स के साथ मैच कर रहे हों। तो कहीं ना कहीं ये इसीलिए मैंने जो विचित्र वर्ड बोला इस किंगडम के लिए, वो इसलिए बोला क्योंकि ये मिक्सिंग एक शो करता है, राइट। मिक्सिंग से मेरा मतलब है कि प्लांट्स की तरह भी कैरेक्टर्स, एनिमल्स की तरह भी और फंगस की तरह भी। So let's have a look कि किस किस तरह के जीव जो हैं इस विचित्र किंगडम के अंदर आते हैं। हम लोग उसके बारे में बात करते हैं। ये फिगर आप लोगों ने एनसीईआरटी के अंदर देखने को तो देखी होगी, देखने को मिली जाती है। युगलिना, ये कुछ इसी किंगडम का एक जीव है। क्या होते हैं इनके कैरेक्टर्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं, सबसे पहले इनके बेसिक जो कैरेक्टर्स हैं कि जो प्रोटिस्ट हैं, प्रोटिस्टा कैरेक्टरिस्टिक जो है Kingdom Protista के, प्रोटिस्ट इंक्लूड प्राइमरली एक्वेटिक। कैसे होते हैं? एक्वेटिक है। देखिए सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी होता है कि जो भी जीव कोई हो उसका हैबिटेट किस तरह का होता है, कहाँ देखने को मिलता है। तो ये हमें जनरली जो है कहाँ मिलेंगे, एक्वेटिक हैं, यानी पानी में रहने वाले। दूसरा सॉलिटरी हो सकते हैं। अब देखिए कोई ऑर्गेनिज्म या तो सॉलिटरी होगा या फिर कॉलोनियल होता है। हमें या ऐसा भी होता है कि जो दोनों प्रॉपर्टी जो है वो शो करते हैं। जैसे कि ये भी सॉलिटरी होते हैं यानी अकेले भी मिलते हैं और कॉलोनी में भी यानी कि झुंड के साथ भी रहते हैं। एक तरह से आ, पूरे आ, बहुत से युगले आ, बहुत से जो प्रोटिस्ट हैं वो एक साथ भी कॉलोनी के अंदर रहते हैं। यूनिसेल्यूलर हैं। ऑर्गेनिजम्स की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि बॉडी या तो मल्टी सेल्यूलर होगी या फिर यूनिसेल्यूलर हमें देखने को मिलेगी। इनकी बॉडी कैसी है कि they are unicellular. अब यूनिसेल्यूलर हमने पहले भी पढ़ा है, तो unicellular means uni means single, Right, single cell. Eukaryotic organism, अब यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म यानी जहां पर हमें ट्रू न्यूक्लियस जो है वो देखने को मिलेगा। यूकैरियोटिक मतलब जहां पे ट्रू न्यूक्लियस, एक वेल डिफाइंड न्यूक्लियस जहां हमें देखने को मिलता है उसको हम बोलते हैं ट्रू न्यूक्लियस या फिर eukaryotic organisms. And have membrane bound cell organelles are present. अब मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनल्स से यहाँ पे इनका मतलब है कहने का कि कई सेल ऑर्गेनल्स हम लोग जो देखते हैं वो साइटोप्लाज्म में, वो देखते हैं कि जो विदाउट हमें मेम्ब्रेन देखने को मिलते हैं। जैसे मैं बात करूँ रिबोसोम्स के बारे में, कई आपको जैसे देखने को मिलते हैं जो डबल मेम्ब्रेनस होते हैं, जैसे मैं बात करूं कि आपका क्लोरोप्लास्ट हो गया या माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, राइट, फॉर एग्जाम्पल। और कई ऐसे हमें देखने को मिलते हैं जो सिंगल मेम्ब्रेन होते हैं, राइट। तो यहाँ जितने भी जो सेल ऑर्गेनल्स हमें देखने को मिलेंगे दे आर मेम्ब्रेन बाउंड, यानी जो भी हमें सेल ऑर्गेनल देखने को मिल रहा है उस सेल ऑर्गेनल के सराउंडिंग एक हमें मेम्ब्रेन देखने को मिलेगी जो उसको प्रोटेक्शन का काम करती है। लेट सपोज कि ये मान लीजिए कि कोई माइटोकॉन्ड्रिया ही है तो उसके सराउंडिंग हमें एक मेम्ब्रेन देखने को मिलेगी जो एक तरह से उस ऑर्गेनल को प्रोटेक्शन का काम करती है, राइट। ये चीज समझ आई। तो क्या है कि सबसे पहली बात कि दे आर एक्वेटिक, हैबिटेट क्या है इनका, एक्वेटिक है, सॉलिटरी है। मिलते किस तरह से हैं हमें, सॉलिटरी यानी कि कॉलोनियल, सॉलिटरी सिंगल भी देखने को मिल जाते हैं, कॉलोनी में भी देखने को मिल जाते हैं, सिंगल बॉडी सिंगल सेल देखने को मिलती है बॉडी में, यूनिसेलुलर है, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हैं, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस बॉडी के अंदर प्रेजेंट है, मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनल्स जो है इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं। एक बात। दूसरी बात, यहाँ पे बॉडी में लोकोमोशन के लिए अब हाथ पैर तो उस तरह से इनके पास है नहीं, क्यों? क्योंकि एक वेल डिफाइंड किंगडम तो ये है नहीं। वेल डिफाइंड से मेरा मतलब है जहां एक कॉम्प्लेक्स बॉडी डिजाइन प्रेजेंट हो। तो मैं जो जितनी भी जो मूवमेंट होगी बॉडी में, they have cilia and flagella for their movement. अब सिलिया और फ्लैजिला किसके लिए है? मूवमेंट के लिए, अगर प्रेजेंट है तो। ऐसा नहीं है कि जितने भी जो हमें प्रोटिस्ट देखने को मिल रहे हैं कि सभी में हमें ये देखने को मिले, कुछ ऐसे भी होंगे जहां पर एब्सेंट होते हैं, देखने को हमें नहीं मिलते। न्यूट्रिशन की अगर बात करूं तो न्यूट्रिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी शो करते हैं प्रोटिस्ट, ध्यान रखिएगा, मोस्ट न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी, ये ध्यान रखिएगा, मोस्ट न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी शो करते हैं प्रोटिस्ट। बात समझ रहे हैं इसे मेरी? मोस्ट न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी से मतलब है कि जितने तरह का न्यूट्रिशन ये ले सकते हैं, एब्जॉर्प्टिव भी हैं, पैरासाइटिक भी हैं, ऑटोट्रॉप भी हैं, सेप्रोब्स भी हैं, सभी तरह के जीव जो हमें इसमें देखने को मिल रहे हैं। इसलिए मैंने कहा यहाँ पे कि मोस्ट न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी जो है ये शो करते हैं, ध्यान रखिएगा, राइट। सो प्रोटिस्ट, अगली बात करते हैं यहाँ पे आगे।
प्रोटिस्ट आर ऑटोट्रॉफ्स। अब ऑटोट्रॉफ्स तो बताने की जरूरत नहीं है, बहुत अच्छे से जानते हैं आप लोग कि जो अपना खाना खुद बनाते हैं। Auto means self autotrophs related to the nutrients. Saprobes जो वर्ड आया है यहाँ पे वो डिकम्पोजर्स के लिए आया है, राइट। तो डिकम्पोजर्स भी होते हैं इनके अंदर, ठीक है, डिकम्पोजर्स भी हो गए। और पैरासाइट्स तो आप लोग जानते हैं कि पैरासाइट्स कौन होते हैं, they are dependent on host, dependent on the host body, dependent on the host body. अब पैरासाइट्स में आपको शायद हमने पहले भी डिस्कस किया है बच्चों, तो डिपेंडेंट ऑन होस्ट से मेरा मतलब है अब ये होस्ट कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो ये पैरासाइट जो होते हैं आपके पैरा, होस्ट कोई भी हो सकता है, राइट। और यहाँ पर ये जो इसके जो पैरासाइट्स होते हैं दो तरीके से, जैसे आप लोग पढ़े होंगे आप लोगों ने कि एंडो पैरासाइट्स होते हैं या फिर एक्टो पैरासाइट जो है हमें वो देखने को मिलते हैं, लेकिन हमें वहाँ वो इतना डिटेल के अंदर नहीं जाना। तो डिकम्पोजर्स हो गए। दूसरी बात जो हमने की यहाँ पे कि सीलिया बॉडी के ऊपर प्रेजेंट है। सबसे पहले हमने बात की कि बॉडी का जो हैबिटेट है एक्वेटिक है, सॉलिटरी हो सकते हैं, कॉलोनियल हो सकते हैं। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो न्यूट्रिशन को लेके आया। न्यूट्रिशन कैसा है, मोस्ट न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी शो करते हैं, ऑटो भी हो सकते हैं, सेप्रो भी हो सकते हैं और पैरासाइटिक नेचर भी जो है शो कर सकते हैं। उसके अलावा जो हमने बात की यहाँ पे, हमने बोला कि बॉडी में मूवमेंट कराने के लिए, इनकी बॉडी मूवमेंट कराने के लिए सीलिया और फ्लैजिला जो है वो प्रेजेंट होते हैं। मल्टीप्लिकेशन की अगर यहाँ पे हम बात करें इनकी कि अपने नंबर्स कैसे बढ़ा सकते हैं, तो asexual means and sexual means दोनों ही। एसेक्सुअल की अगर बात करूँ तो मोस्ट कॉमन मेथड है यहाँ पे प्रोटिस्टा के अंदर, और ज़्यादातर जो यूज़ करते हैं वो बाइनरी फिजन का यूज़ करते हैं, राइट। बाइनरी फिजन जो है वो ये फॉलो करते हैं। अब बाइनरी फिजन यहाँ बताने की ज़रूरत नहीं, आप लोगों ने छोटी क्लासेस में बाइनरी फिजन को बहुत अच्छे से पढ़ा है, राइट। तो बाइनरी फिजन बाय माइटोसिस, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, बाइनरी फिजन बाय माइटोसिस। तो asexual reproduction most common method है प्रोटिस्टा के अंदर। एसेक्सुअल में भी कौन सा हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पे, हम लोग बात कर रहे हैं किसके बारे में, बाइनरी फिजन के बारे में। उसके अलावा अगर मैं एक और एग्जांपल अगर आपके मन में आ रहा हो कि सर कोई और भी एग्जांपल है क्या इसका, तो बिल्कुल आप यहाँ पे स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू भी इनको देख सकते हैं कि ये स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू अपने नंबर्स को बढ़ाते हैं। स्पोर्स फॉर्मेशन देखा है ना आपने, सुना होगा स्पोर फॉर्मेशन आसानी से सर फंगस के अंदर हमें देखने को मिलता है। अब मैंने कहा ना कि अब दूसरी तरफ हमने देखा कि जो अमीबा होता है आप लोग छोटी क्लास से पढ़ते आए हो, पैरामीशियम होता है आप लोग छोटी क्लास से पढ़ते आए हो, फिजन के थ्रू ही अपने नंबर जो है वो बढ़ाते हैं। जैसे कि यहाँ पे बाइनरी फिजन के बारे में बात की जा रही है तो bi means two and the fission means split होना, फिजन मीन्स स्प्लिट होना, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो अब जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया कि बड़े विचित्र प्राणी हैं, तो विचित्र प्राणी से मेरा मतलब क्या था कि ये कई ऐसी प्रॉपर्टी शो कर रहे हैं जो बाकी के ऑर्गेनिजम्स भी शो करते हैं, लेकिन वो इस किंगडम को बिलोंग नहीं करते। जैसे कि स्पोर फॉर्मेशन, एक यहाँ पे आप एग्जांपल दे सकते हैं कि अपने नंबर्स को जो बढ़ा रहे हैं ये स्पोर्ट्स के थ्रू, यानी कि स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू बढ़ा रहे हैं, जिस तरह से फंगस बढ़ाते हैं। हाँ, हालांकि हम फंगस जब किंगडम फंजाई हम लोग पढ़ेंगे तो उसमें हम लोग डिटेल में स्टडी वहाँ पे स्पोर फॉर्मेशन के बारे में डेफिनेटली करेंगे। ये चीज़ समझ आई आपको। तो सबसे पहले हमने जो बात की यहाँ पे, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था हैबिटेट को लेके, उसके ट्रू न्यूक्लियस बॉडी के अंदर प्रेजेंट है, nutritional which is very important point, ध्यान रखिएगा न्यूट्रिशन को लेके, ये इंपॉर्टेंट बात है जो मैंने आपको यहाँ पे बताई है। सिलिया और फ्लैजिला बॉडी के अंदर प्रेजेंट होते हैं, ध्यान रखिएगा, राइट। तो उसके बाद जो मोस्ट कॉमन टाइप जो हमें रिप्रोडक्शन की देखने को मिलती है यहाँ पे, वो किस तरह की देखने को मिलती है हमें, वो आप ध्यान रखिएगा कि बाइनरी फिशन और स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू देखने को मिलते हैं। प्रोटिस्टा को ब्रॉडली डिवाइड किया गया है तीन मेजर ग्रुप्स के अंदर। Protista divided into three major group. तीन मेजर ग्रुप कौन कौन से हैं वो, जैसे कई हो गए फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा, कोई हो गए आपके फॉर एग्जांपल यहाँ पे जैसे कि देखिए फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा में आपके डाइनोफ्लैजिलेट्स, क्राइजोफाइट्स और यूग्लेनॉइड्स जो हैं वो आते हैं। आप ध्यान से देख सकते हैं इसको, कौन कौन से डाइनोफ्लैजिलेट्स आते हैं, क्राइजोफाइट्स हो गए और यूग्लेनॉइड्स जो है वो यहाँ अपना नेचर शो करते हैं। ठीक है जी, ये चीज़ एक हमको और आसानी से समझ आई। ये वही चीज़ जो अभी हमने बात की कि किस तरह से दे इंक्लूड प्राइमरीली एक्वेटिक हो गए, सॉलिटरी हो गए, colony, unicellular, eukaryotic organism, we know that very well. उसके अलावा सिंगल सेल में भी naked, the single cell में भी नेकेड और covered by a cell wall, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसका ध्यान रखिएगा। और यहाँ से आप लोगों के सीबीएसई में भी और नीट में तो कई बार सवाल पूछा गया है। क्या पूछा गया है वो इस लेयर का नाम पूछते हैं आपसे, वो बार-बार इस लेयर का नाम जो है आपसे पूछते हैं कि जो kingdom protista होते हैं उनकी जो सेल वॉल होती है वो एक प्रोटीनिशियस, एक फ्लेक्सिबल स्ट्रक्चर से कवर्ड होती है, which is the pellicle. This is a thin layer of protein my dear, this is the thin layer of protein. कैसी है ये? थिन लेयर ऑफ प्रोटीन, ठीक है, तो एक तरीके का प्रोटीन होता है ये, थिन लेयर ऑफ प्रोटीन। ध्यान रखिएगा, बहुत बार पेलिकल के ऊपर नीट में सवाल पूछा गया है, नाम पूछा गया है। क्यूटिकल भी होते हैं कुछ में, क्यूटिकल और शेल की तरह भी होती हैं कवरिंग इसमें, लेकिन ऑप्शन में आपको ये दिया जाता है और आपको इसका नाम बताना होता है, राइट। तो ध्यान रखना पेलिकल, क्या बोला मैंने, पेलिकल थिन लेयर है, प्रोटीन थे, क्या काम करती है, प्रोटेक्ट करती है, ठीक है। यूग्लेनॉइड्स में हमें देखने को मिलती है ये, और यूग्लेनॉइड्स में ध्यान से सुना मैंने क्या कहा, यूग्लेनॉइड्स के अंदर हमें देखने को मिलती है ये, ठीक है, ठीक है जी। तो यहाँ इनकी बॉडी में जैसे कि हम लोग बात कर रहे थे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आसानी से कि आपको एक फ्लैजिलम जो है वो देखने को मिल रहा है। कई ऐसे ऑर्गेनल्स भी हैं यहाँ पे जो मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होते, जैसे कि हम राइबोसोम्स के बारे में बात करें, कई ऐसे होते हैं जैसे माइटोकॉन्ड्रिया जो कि मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर हैं, जैसे कि गोल्जी अपरेटस हो गए, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जैसे देखने को मिल रहा है, न्यूक्लियस आपको देखने को मिल रहा है, pellicle, that is a pellicle region, ठीक है। तो ये एक प्रोटेक्शन का काम कर रही है, इसके लिए थिन लेयर है ऑफ प्रोटीन की जो इसकी मेम्ब्रेन को प्रोटेक्ट कराने का काम करती है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। सो रोल फंक्शन अगर आपसे वन मार्क में पूछा गया है तो व्हाट इज पेलिकल, अगर आपसे एक नंबर का सवाल पूछा जाता है तो आप कैसे बताएंगे? जब आपसे वन मार्क क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाए ना, जब आपसे वन मार्क क्वेश्चन सीबीएसई में, चलिए नीट का तो आपसे डायरेक्ट आप बता देंगे कि पेलिकल यूग्लेनॉइड्स की जब हम बात करते हैं तो उनके अंदर हमें ये पेलिकल लेयर जो है वो देखने को मिलती है, लेकिन अगर आपसे वन मार्क क्वेश्चन पूछा जाए तो आप बताएंगे कि प्रोटेक्ट करती है सेल मेम्ब्रेन को, this membrane is protect the cell membrane. एक नंबर में क्या बताएंगे, कहाँ लिखूँ, यहाँ लिख देता हूँ, protect, protects the cell membrane. तो मतलब आप इसमें दो तीन बातें आपको पता लग गई हैं कि इसका काम क्या है, पेलिकल का फंक्शन क्या है। डायरेक्ट ऐसे पूछ लेते हैं कि यूग्लेनॉइड्स में जो प्रोटेक्शन का काम कर रही है सेल मेम्ब्रेन, वो किससे मेडअप होती है, क्या नाम है उसका, पेलिकल। बहुत बार पूछा गया है, सीबीएसई में भी वन मार्क क्वेश्चन जो है वो आ जाता है, आपके ध्यान रखिएगा। मैंने बहुत बार देखा है बच्चों के जो हाफ ईयरली वगैरह होते हैं, जो फर्स्ट आपके जो यूनिट टेस्ट वगैरह होते हैं, मैंने बहुत बार देखा है कि एक नंबर का सवाल जो है यहाँ पे वो पूछ लिया जाता है। अगली बात करते हैं, अगर हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में यहाँ पे बात करें तो sexual reproduction is believed to have the originated in the primitive protist by process involving cell fusion and zygote formation. अब वही नॉर्मली ना, जैसे कि एन और एन जो है वो आपस में फ्यूज़ करेंगे और दोनों के दोनों फ्यूज़ करके क्या बना देंगे, क्या बना देंगे, जाइगोट का फॉर्मेशन कर देंगे। ये कोई एन हुआ और यहाँ पे क्या बन गया, ये जाइगोट जो है उसका फॉर्मेशन हो गया।
समझ आया? तो इस तरह से प्रोटिस्टा ब्रॉडली जो है, हम जब बात कर रहे थे कि इनमें हमें तीन मेजर ग्रुप जो है वो देखने को मिलते हैं, ठीक है। जैसे कि एक हमने बात की फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा के बारे में, पीछे भी अभी हमने जैसे बात की थी कि फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टा जो है वो तीन तरह से, जब हम इस चैप्टर में आगे की तरफ बढ़ेंगे बच्चों तो हम वहाँ पे उनको डिस्कस करेंगे। जैसे कि आपके डाइनोफ्लैजिलेट्स हो गए, जैसे कि क्राइजोफाइट्स हो गए, जैसे कि यूग्लेनॉइड्स हो गए, राइट। उसके अलावा consumer decomposer protist, consumer decomposer protist जिसको आप सेप्रोब्स का नाम भी देते हो, क्योंकि अभी हमने जब न्यूट्रिशनल वैल्यू की बात की, जब हमने न्यूट्रिशन को समझा तो हमने जाना कि किस तरह से ये एक विचित्र प्राणी है जो सभी तरह की प्रॉपर्टीज जो है बाकी के ऑर्गेनिजम्स की तरह भी प्रॉपर्टी अपनी शो करता है। स्लिम मोल्ड्स जो इसके बेस्ट एग्जाम्पल हैं उनको भी हम लोग अभी आगे डिस्कस करेंगे। इन सभी को हम लोग वन बाय वन जो है अभी आगे डिस्कस करेंगे। पैरासाइट प्रीडेटर प्रोटिस्ट, ये भी आपके जो हैं ये प्रोटोजोआ प्रोटिस्ट में आते हैं। एक बात इंपॉर्टेंट बात ध्यान से सुनना, सवाल यहाँ पे ये फ्रेम हो सकता है, सवाल जो है यहाँ पे ये बन सकता है कि इनमें से कौन से फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट हैं, ध्यान से सुनना। या फिर ऐसे सवाल बन सकता है कि आपके पास चार ऑप्शन है, ध्यान से देखना, या तो आपके पास चार ऑप्शन है जैसे कि डाइनोफ्लैजिलेट हो गया, आपके पास क्राइजोफाइट्स हो गए, ठीक है, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ समझाने के लिए कि क्वेश्चन किस तरह से फ्रेम हो सकता है। मैं ये चीज़ क्यों बता रहा हूँ, मैं ये चीज़ इसलिए यहाँ पे बता रहा हूँ ताकि आप लोग साथ साथ जब कॉन्सेप्ट आप लोग पढ़ रहे हैं तो आपके माइंड में ये चीज़ ज़रूर होनी चाहिए कि सर सवाल किस तरह से बन सकता है, ठीक है। और जब आप कोई भी आप बुक पढ़ेंगे, कोई भी रिफ्रेशर आप लोग देखेंगे तो आप वहाँ देखेंगे कि सवाल एक्चुअली में किस तरह से पूछे जाते हैं नीट वगैरह में, या फिर आपके, और इवन जब आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करते हो ना तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करते करते आपके जितने भी जो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस है वो भी उनके लिए भी माइंड जो है वो प्रिपेयर होता रहता है, ये ध्यान रखना। सो डाइनो, क्राइजो और तीसरा जो मैंने बोला यूग्लेनॉइड्स। चौथा मैंने यहाँ पे लिख दिया क्या, स्लिम मोल्ड्स, यहाँ मैंने लिख दिया इसमें स्लिम मोल्ड्स के बारे में। अब जरा ध्यान से देखो, यहाँ जो नीट वगैरह में जो सवाल कई बार बन सकता है, अब इसमें बोल देंगे कि विच इज ओड वन, अब इनमें से कौन सा ओड है, इनमें से कौन सा अलग है। तो अगर आपको ये पता हो ना कि आपने यहाँ पहले ही डिवीजन कर दिया हो, आपने पहले ही डिवीजन कर दिया कि जितने भी जो प्रोटिस्ट है हम उसको तीन पार्ट में भाग रहे हैं, तीन भाग में हमने उसको बांटा, photosynthetic protist, consumer decomposer protist और पैरासाइटिक प्रेडेटर प्रोटिस्ट। तो आपको एग्जाम्पल से पता लग जाएगा कि यार ये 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 तो हम लोग बात कर रही थी हमने किसमें, फोटोसिंथेटिक में, तो आराम से हम लोग सी जो डी ऑप्शन है हमारा स्लिम मोल्ड जो है हम उसको उसके साथ जा सकते हैं। इसलिए ये, ये इस तरह के क्वेश्चन भी जो है वो फ्रेम हो जाते हैं, ठीक है। ये एक बात।
उसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करेंगे सबसे पहला जो हमारा यहाँ पे किंगडम है। अच्छा, एक मज़े की बात अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊं, जितने भी जो कैरेक्टर्स हम लोग इसके अंदर पढ़ रहे हैं, जितने भी ग्रुप हैं, यहाँ डिसिमिलैरिटी ज़्यादा है, सिमिलैरिटीज कम है। अगर आप ध्यान से इसको देखोगे तो क्या यहाँ डिसिमिलैरिटी डिसिमिलैरिटीज ज़्यादा हैं। इस ग्रुप में जब आप देखोगे ना तो यहाँ डिसिमिलैरिटीज आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगी। आप कोई भी देख लेना, आप कोई भी ग्रुप देख लेना, आपको सिमिलैरिटीज कम देखने को मिलेंगे, डिसिमिलैरिटीज ज़्यादा देखने को मिलेंगे। सिमिलैरिटी सिर्फ एक है और वो सिमिलैरिटी क्या है सब में। अब अगर मैं सिमिलैरिटी की बात करूं, सिमिलैरिटी जो है ना इसकी, और सिमिलैरिटी वो है कि दे आर, सोचिए सोचिए, they are unicellular eukaryotic. Eukaryotic कैसे हैं ये? They are unicellular eukaryotic. ये इनके अंदर हमें सिमिलैरिटीज देखने को मिलेंगी। बाकी मैंने क्या कहा कि यहाँ डी सिमिलैरिटीज क्या हैं, यहाँ डी सिमिलैरिटीज ज़्यादा है। आपने देखा होगा कि मैं कई बार, इवन आपने प्रीवियस हमारे सेशन में या मेरे या प्रीवियस जो मैंने लेक्चर आपने देखा होगा चैप्टर वन का भी, मैं हिंदी डायरेक्ट वहाँ पे लिख देता हूँ। मैं कई बार इंग्लिश यूज़ करता हूँ। There is a reason behind that. किसी भी चीज़ को अगर हमें लॉन्ग टर्म मेमोरी में अपनी फिट करना है ना, एलटीएम में अगर हमें उसको लेके जाना है, तो हमें ज़्यादातर उन भाषा का या उस थॉट प्रोसेस जो है उसमें हमारी थॉट प्रोसेस ज़्यादातर किस में चलती है, हिंदी में। जो हम भाषा बोलते हैं मोस्ट वही तो हमारी थॉट प्रोसेसिंग में चलती है। तो यहाँ मैं इंग्लिश इसलिए यूज़ करता हूँ, कई जगह जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताता हूँ मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ हिंदी में। बहुत बार होता है ऐसा, लाइव सेशंस में भी, इसका सभी जगह क्लासेस में भी मैं इंग्लिश बच्चों, इवन मैं बच्चों को बोलता हूँ कि आप लोग, मैंने अगर कोई क्वेश्चन बोला है तो आप उसको इंग्लिश में लिख दो, हिंदी में लिख दो, वहीं अपने नोट्स में हिंदी में लिख दो, लॉन्ग टर्म मेमोरी में आपकी फिट कराने के लिए। आप लोग अपने पर्सनल नोट्स में भी कर सकते हो कि अगर आपको किसी चीज़ को अगर लंबे समय तक याद रखना है, अगर आपके कोई नोट्स हैं, कोई एग्जाम्पल है, आप उसको हिंदी में लिख दो, देखना किस तरह से वो आपके लॉन्ग टर्म मेमोरी के अंदर जो है वो फिट हो जाएगा। ये चीज़ मैंने देखी है, ऑब्जर्व की है। तो डिसिमिलैरिटीज़ यहाँ पे ज़्यादा है। अब मैंने ये बात इसलिए बताई कि अगर आपके मन में कहीं कोई सवाल आ रहा हो कि सर ने हिंदी में लिखा है, कैसे लिखा है, क्यों लिखा है, इस वजह से, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। सो, उसके बाद जो हम लोग बात करते हैं बच्चों, यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं cryptophytes, and it's not a cry, it's a cryptophytes, right? Cryptophytes, cryptophytes. Actually pronunciation का होना भी सही ज़रूरी है। मैंने क्यों सबसे पहले क्राइजोफाइट्स बोला, क्योंकि ये चीज़ मैंने देखी है कि ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स होते हैं इसको क्राई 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 करते रहते हैं। It's not a cry, it's a काय cryptophytes, chrysophytes, right. So they includes the diatoms. Now what are the diatoms? हम यहाँ थोड़ी सी एनसीईआरटी के अलावा भी मैं आपको एक एक आध फिगर इसमें ऐसे दिखाऊंगा जिससे कि आपको ये बहुत आसानी से जो है समझ आएंगे इनकी कुछ चीज़ें, right. Includes the diatoms. Diatoms जो होते हैं इनके अंदर हमें देखने को मिलते हैं किसके अंदर, क्राइसोफाइट्स के अंदर। डायटम्स की अगर मैं बात करूं तो डायटम्स कैसे होते हैं, डायटम्स एंड गोल्डन एल्गे, ठीक है, गोल्डन एल्गे जिनको हम डेस्मिट्स का नाम भी देते हैं। डायटम्स की अगर मैं बात करूं बच्चों तो डायटम्स कैसे होते हैं, डायटम्स जो है वो इमोटाइल होते हैं, दे आर इमोटाइल, ठीक है जी, इमोटाइल। अच्छा, इससे भी पहले अगर मैं एक पॉइंट के बारे में बात करूं तो ये जितने भी जो हैं ये कैसे होंगे, दे ऑल आर मराइन। कैसे होंगे, मराइन होंगे। मराइन एनवायरनमेंट में हमें देखने को मिलते हैं। तो इनकी अगर मैं हैबिटेट के बारे में बात करूं, मैं सबसे ऊपर इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिससे कि सबसे पहले आपको ये चीज़ जो है वो देखनी चाहिए, सबसे पहले आपको ये चीज़ समझ आनी चाहिए। सारे जो है वो कैसे हैं, मरीन होते हैं या मराइन होते हैं। मराइन या मरीन से मेरा मतलब है कि जो सी वाटर में हमें देखने को मिलते हैं, ध्यान रखिएगा। एक बात। दूसरा मैंने कहा कि ये इंक्लूड्स हैं किससे, डायटम से। डायटम्स से मेरा मतलब है कि जितने भी जो इनके एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है कि जितने भी जो हैं दे आर इमोटाइल। सवाल ये कि क्या सर ये मूव कर पाते हैं? अगर सारे इमोटाइल हैं तो क्या ये फ्लोट कर सकते हैं पानी में? सर क्या पानी में ये फ्लोट कर सकते हैं? अगर करेंगे तो सर उसके पीछे रीजन क्या होगा अगर ये फ्लोट कर रहे हैं? तो यस, सवाल मेरा है कि यस डायटम्स कैन फ्लोट। मैं यहां लिख देता हूं इसको, डायटम्स कैन फ्लोट। सवाल मन में ये आ रहा होगा कि सर कैसे डायटम्स कैन फ्लोट, बट करेंगे कैसे? फ्लोट करने का जो इनका रीजन है, फ्लोट करने का रीजन है कि इनकी बॉडी में ड्यू टू, देखिए इनका जो मॉलिक्यूलर वेट की अगर मैं बात करूँ ना, तो मॉलिक्यूलर वेट कैसा होता है इनका, लो मॉलिक्यूलर वेट होता है। लो मॉलिक्यूलर वेट जो है हमें इनकी बॉडी में देखने को मिलता है, ठीक है, एक बात। अब बॉडी में जो स्टोर्ड फूड होता है, लो मॉलिक्यूलर वेट होता है, ठीक है, लो मॉलिक्यूलर वेट होता है, ठीक है, बॉडी का लो मॉलिक्यूलर वेट होता है बॉडी का। बॉडी में स्टोर्ड फूड की वजह से फ्लोट करेंगे। क्या लिखा मैंने? मैंने सवाल पूछा था क्या डायटम्स फ्लोट कर सकते हैं, ये मेरा सवाल था, ठीक है। क्यों? क्योंकि मैंने कहा कि दे आर इमोटाइल। सो अगर इमोटाइल हैं, ठीक है, इमोटाइल का मतलब हमने ये बोला कि वो पोजीशन को चेंज नहीं कर सकते अपनी वजह से, पोजीशन को चेंज नहीं कर सकते। हमें इनकी बॉडी पे कुछ ऐसा स्ट्रक्चर देखने को मिल, नहीं मिल रहा कि जो इनको मूव करा सके। तो सवाल ये कि क्या ये फ्लोट करेंगे? फ्लोट मतलब क्या ये पानी की सरफेस पे बह सकते हैं? भाई पानी तो अपने बहाव से लेके जा रहा है ना इसको। सवाल ये कि क्या ये वो भी नहीं कर सकते या वो कर सकते हैं? तो उसका जवाब क्या था? They can float. Diatoms can float, yes, due to the low molecular weight. किसकी वजह से? लो मॉलिक्यूलर वेट होता है। और लो मॉलिक्यूलर वेट से मेरा मतलब है यहाँ पे किसका? बॉडी का, ठीक है। बॉडी में स्टोर्ड फूड है और उस स्टोर्ड फूड की वजह से ये फ्लोट करेंगे, राइट। अब दूसरी तरफ जो गोल्डन एल्गे, क्या है गोल्डन एल्गे? जिसका दूसरा नाम जो है वो डेस्मिट्स भी होता है, ठीक है। क्या होता है? डेस्मिट्स भी होता है। अब एक स्पेशल तरह का पिगमेंट इनकी बॉडी में प्रेजेंट होता है जिसकी वजह से इनका कलर जो है गोल्डन होता है। गोल्ड गोल्ड दिख रहा है ना आपको, गोल्ड की तरह। तो एक पिगमेंट प्रेजेंट होता है बॉडी के अंदर, राइट, जो इसको एक कलर प्रोवाइड कर रहा है। अब ये जो पिगमेंट है इसका नाम क्या है? फ्यूकोजेंथिन। क्या नाम है इसका? फ्यूकोजेंथिन जो है, इस नाम का पिगमेंट जो है इनको क्या करा रहा है, ये जो कलर है ये प्रोवाइड करा रहा है, ठीक है। तीन बातें अभी तक हमने इंपॉर्टेंट की हैं बच्चों इसके अंदर। कौन कौन सी? सबसे पहले मैंने बताया कि इसके हैबिटेट के बारे में। क्या है हैबिटेट? मराइन है। इमोटाइल होते हैं डायटम्स। सवाल मेरा यह था कि डायटम्स एक प्लेस से दूसरी प्लेस तक जा सकते हैं या फिर स्टेगनेंट रहेंगे, एक ही जगह रहेंगे, हमें एक ही जगह देखने को मिलेंगे? नहीं, they can float. How they can float? They can float with the molecular by their, because of their low molecular weight and the by food which is stored in their body. Golden algae की बात की जिसको हमने डिस्माइट्स का नाम भी दिया, पिगमेंट प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं फ्यूकोजेंथिन। फ्यूकोजेंथिन जो है इनको एक कलर प्रोवाइड करता है। ज्यादातर जब हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, most of the diatoms occur as the phytoplanktons. ज्यादातर फाइटोप्लैंक्टन्स की तरह शो कर रहे हैं। फाइटो का मतलब होता है प्लांट्स, ठीक है। फाइटो मीन्स जहां भी आप पढ़ेंगे इसका मतलब होता है प्लांट्स। और दूसरी तरफ जब हम बात करते हैं प्लैंकटन वर्ड के बारे में, तो ये स्मॉलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं। क्या होते हैं? दे आर स्मॉलर ऑर्गेनिज्म, जिनको हम प्लैंक्टन्स का नाम देते हैं। ठीक है जी, ये एक बात। So both in fresh and marine water, तो हैबिटेट कैसा हुआ इनका? सर अभी तो आपने कहा कि हैबिटेट मरीन होगा, मेजरली ज्यादातर हमें ये मरीन में देखने को मिलेंगे, सी वाटर में, लेकिन उसके अलावा हमें ये फ्रेश वाटर में भी देखने को मिलते हैं, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो फ्रेश वाटर में भी देखने को मिलते हैं, लेकिन ज्यादातर की अगर हम बात करें तो मरीन वाटर्स में। Diatom constitute a major part of phytoplanktons of the ocean. They are also known as by the name of the chief producer of the ocean. ये आपकी एनसीईआरटी की लाइन है और ये सवाल जो है ये पूछा जाता है कि क्यों इसको chief producer of the ocean कहा जाता है। एक होता है चीप और एक होता है चीफ। चीफ मतलब जो बहुत फायदा दे रहा हो, जो बहुत अच्छा हो, उसको हम लोग चीफ बोलते हैं। चीप तो आप लोग जानते होंगे ना। Chief producer of the ocean, अब देखिए ओशियन, ठीक है, ओशियन जो वर्ड आया वो मरीन से आया, फ्रेश वाटर के लिए तो ओशियन यूज नहीं होगा ना, इसलिए मैंने कहा कि जो मेजर हैबिटेट है वो कैसा है, इसका मरीन होगा। तो chief producer of the ocean, सवाल यहाँ पर ये है कि क्यों कहा जाता है, तो जरा उसके बारे में बात करते हैं। इनकी जो सेल वॉल होती है ना वो चीफली कंपोज्ड होती है सेल्यूलोज और इम्प्रेग्नेटेड। इम्प्रेग्नेटेड के लिए आप आसान वर्ड यूज कीजिए फिल। इम्प्रेग्नेटेड के लिए आप लोग आसान वर्ड यूज कीजिए fill with glass like silica, right. क्या होती है? सिलिका। ये सिलिका की वजह से इसकी जो वॉल होती है ना वो उसको इनडिस्ट्रक्टिबल नेचर का बना देती है। कैसा बना देती है? इनडिस्ट्रक्टिबल, जो कि आसानी से ना टूट सके। इसके मरने के बाद भी ना, इसकी डेथ होने के बाद भी इसकी जो बॉडी होती है वो जाके अर्थ में, यानी कि वहां समुद्र पे जाके बन जाती है। सिलिका को इसकी बॉडी से निकाल लिया जाता है और जिसको आगे जाके यूज किया जाता है। ठीक है, बहुत से डेली यूज के प्रोडक्ट्स भी उससे बनाए जाते हैं और बहुत सी चीज़ों को उससे बनाया जाता है, जिसलिए हम उसको नाम देते हैं कि chief producer of the ocean. So देखिए ये की लाइन है बच्चों, यहाँ से इतनी बार सवाल आया है आपके NEET में, ये NEET में बहुत बार सवाल आया है किसके ऊपर, कि why they are called the chief producer of the ocean, क्यों उसको बोला जाता है, बहुत बार सवाल आया है। देखिए ये की लाइन है, this is very very important line, ध्यान रखिएगा। After their death and decay the dead siliceous cell wall remains are deposited at the bottom of sea, forming a hard substance which is called diatomaceous earth का नाम उसको दिया जाता है। सवाल पूछा जाता है कि किसको हम डायटोमेशियस अर्थ बोलते हैं, ध्यान रखना। एग्जाम्पल आपको पता लग गया कि हम लोग यहाँ किसके बारे में बात कर रहे हैं, हम इसी क्लास के बारे में बात कर रहे हैं इनकी।
बच्चों ये लाइन अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है, ये लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ठीक है। आपके सीबीएसई में भी यहाँ से सवाल पूछा जाता है, मैंने बहुत बार बच्चों के पेपर में सीबीएसई में ये सवाल देखा और नीट में तो पूछा ही जाता है, ठीक है, ध्यान रखना। इस चैप्टर से कम से कम दो से तीन सवाल आसानी से नीट में बन जाते हैं। इस चैप्टर से आपके सीबीएसई में एक से दो सवाल जो हैं बहुत आसानी से बन जाते हैं, ठीक है। थ्री मार्क्स का भी, वन मार्क का भी और टू मार्क का भी, कई बार तीन भी आते हैं, ध्यान रखना। तो यार इस पोर्शन से ना बहुत बार सवाल देखा है मैंने, ठीक है, ध्यान रखिएगा। सो, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, ध्यान रखना। तो डायटोमेशियस अर्थ क्यों बोला इसको, क्यों? क्योंकि जो इसकी जो सेल है किससे बनी होती है, सिलिका से। कैसी होती है ये, इम्प्रेग्नेटेड होती है। वैसे तो हम कैसे, क्योंकि सेलुलोज की जो हम बात कर रहे हैं अभी हमने बोला ना कि ये कैसे होते हैं कि भाई ये फोटोसिंथेटिक, अ, मतलब फाइटोप्लैंक्टन्स की तरह अपना नेचर शो करते हैं। किसकी तरह, फाइटोप्लैंक्टन्स की तरह। और फाइटोप्लैंक्टन्स मैंने अभी आपको बताया कि फाइटोप्लैंक्टन्स का क्या मतलब होता है, ठीक है। तो फाइटो रिलेटेड वर्ड कर रहा है किससे, प्लांट से, और प्लैंक्टन्स जो है वो स्मॉलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं। इसी तरीके से कुछ जूप्लैंक्टन्स भी होते हैं जो जलीय जीव होते हैं, छोटे-छोटे, बहुत छोटे होते हैं। और फाइटो मतलब जो प्लांट्स की तरह नेचर शो करें, और जू, जूप्लैंक्टन्स जो एक वर्ड आएगा आप लोग कभी पढ़ेंगे आगे किसको, जूप्लैंक्टन्स को मैं यहाँ लिख देता हूँ क्योंकि कॉन्सेप्ट से थोड़ा सा अलग है, आपको कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। तो उसको बोलते हैं जूप्लैंक्टन्स बच्चों। तो जू मतलब जो एनिमल्स से रिलेटेड, यानी कि जो एनिमल्स की प्रॉपर्टी शो करे, फाइटो मतलब जो प्लांट्स की प्रॉपर्टी शो करे। तो they show the property of the plant. Why they are called the diatomaceous earth? क्योंकि इनकी जो सेल वॉल होती है वो कैसी होती है, कंपोज होती है, इंप्रेग्नेटेड होती है ग्लास लाइक सिलिका से, और भाई वो खत्म नहीं होती, वो इतनी स्ट्रांग होती है वो खत्म नहीं होती, डेथ के बाद भी बनी रहती है। उसको यूज किया जाता है इसके इस ग्रिटी नेचर की वजह से, इसके इस ग्रिटी नेचर की वजह से बच्चों उसको यूज किया जाता है। मैंने कहा ना कि आगे बहुत जैसे यूज पॉलिशिंग डेली लाइफ में, फिल्ट्रेशन ऑफ ऑयल्स में, सिरप बनाने में, and making of fire proof bricks and water purification system, इन सब में इसका यूज किया जाता है। देखो ये चीजें आपको थोड़ी सी याद रखनी पड़ेंगी क्योंकि इसका यूजेस भी जो है तीन नंबर में जब ये सवाल आता है तो इसके यूजेस पूछ लिए जाते हैं। कहाँ आता है, आपके सीबीएसई के अंदर आता है, ध्यान रखना बच्चों। ये एक बात, ये एक थोड़ा सा फिगर आपने एनसीईआरटी में नहीं देखोगे आप लोग, ये सिर्फ आपको कुछ चीजें समझाने के लिए बच्चों, ठीक है। जो सेल्स होती हैं डायटम्स की कैसी होती हैं वो, दे आर, uh, जो सेल्स होती हैं फ्रस्ट्यूल्स लाइक शेल्स या shells, it composed of two overlapping halves, the outer one, the one is a theca and that fit together like a two parts of the soap box like structure होता है। आप एनसीईआरटी में एक लाइन पढ़ोगे बच्चों कि इसका जो स्ट्रक्चर होता है कैसा होता है, वो सोप बॉक्स लाइक होता है। तो वो लाइन आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पे ये फिगर ऐड की है।
जरा ध्यान से देखिए, ये दिख नहीं रहा कि जो एक सोप बॉक्स जो होता है, एक साबुन की जो डिब्बी होती है, कुछ उस तरीके से बनी होती है, कुछ ऐसा स्ट्रक्चर इसके अंदर हमें देखने को मिलता है। तो देखेंगे आप इसमें जो रीजन है, the upper half lid is called the epitheca. This epitheca region is the upper half. ये जो रीजन है ना एपीथेका, कैसा है ये? ये एपीथेका रीजन जो हमें देखने को मिल रहा है, ये एपीथेका रीजन जो है हमारा अपर हाफ है। And the lower half case like structure, this is the case like structure, this is the case like structure, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। And this is called the hypotheca region, right. This is not so important, सवाल नहीं आता, ठीक है, नॉट सो इंपॉर्टेंट, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट समझाने के लिए सिर्फ कि why this is called the soap box like. आप एक लाइन पढ़ोगे एनसीईआरटी जब आप लोग देखोगे तो बच्चों आपको सोप बॉक्स लाइक देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कैसा दिखता है सोप बॉक्स लाइक, वो इस तरह का स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है। तो upper half this lid is called the epitheca and the lower half is called this the hypotheca region, and this region is called the frustule और द शेल, जिसको हम बोल रहे हैं कि सिलिका जो भरी होती है एक तरह से इस रीजन के अंदर हमें देखने को मिलती है, ध्यान रखिएगा। So flagellated only in reproductive state, flagellated कहाँ होगा? सिर्फ अपनी जो है ये रिप्रोडक्टिव स्टेज में हमें देखने को मिलेगा flagellated. And one anterior flagellum in male gamete, एक एंटीरियर फ्लैजिलम जो है हमें देखने को मिलेगा, one anterior flagellum, one anterior flagellum किसके अंदर? मेल गैमेट के अंदर। फ्लैजिलेटेड ओनली रिप्रोडक्टिव स्टेट्स देखने को मिलते हैं, ऐसा नहीं है कि हमें फ्लैजिलेटेड स्टेट में ये देखने को मिले। तो फ्लैजिलेटेड स्टेट जो हमें कहाँ देखने को मिल रही है? Flagellated only in reproductive state में हमें देखने को मिलेगा। रिजर्व फूड मटेरियल की बात करें तो ऑयल एंड पॉलीसेकेराइड जो है, जिसको हम क्राइजोलैमिनेरियन का नाम देते हैं, राइट। तो रिजर्व फूड मटेरियल भी ये बॉडी में इनके देखने को मिलता है। Most common method of multiplication की अगर बात करें, ये पॉइंट हो गया आपको रिप्रोडक्शन को लेके, so which is binary fission and cell division जिसको हम बोल रहे हैं। तो binary fission most common type जो हमें देखने को इसके अंदर मिलता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट शेल वाला, सिलिका वाला भरी होती है जो सेल के अंदर, इसके जो सेल वॉल में सिलिका जो है वो भरी होती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है जी। तो ये एक बात किसके बारे में, हमारे क्राइजोफाइट्स के बारे में। सो द नेक्स्ट इज, जो नेक्स्ट इसके अंदर एक छोटी जो क्लास आती है, छोटा सा है, डायनो फ्लैजिलेट्स जिसको हम बोलते हैं। जैसे नाम से ही आपको पता लग रहा होगा बच्चों, इसमें क्या पता लग रहा है, डायनोफ्लैजिलेट्स, यानी कि फ्लैजिला जो है वो हमें देखने को इसके अंदर मिल सकते हैं बहुत आसानी से, ध्यान रखिएगा, ठीक है।
देखिए ज़रा, मोस्टली मरीन। अब मरीन से आपको समझ गए होंगे कि यहाँ सी वाटर के बारे में बात की जा रही है। And photosynthetic which are commonly called golden brown algae. अब देखिए एल्गे की जो प्रॉपर्टी है ये उस तरह की प्रॉपर्टी जो है वो शो करे, इसलिए इसको गोल्डन ब्राउन एल्गे का नाम दिया जाता है, ध्यान रखिएगा, गोल्डन ब्राउन एल्गे, ठीक है। But may be of yellow green, कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जो येलो ग्रीन हो, ब्लू हो, रेड हो, ब्राउन हो, ब्राउन कलर के, depending upon the main pigment present in its cell. जैसे कि वहां पे हमने बात की थी कि फ्यूकोजेंथिन कलर जो था जिसकी वजह से वो वैसा नेचर शो कर रहा था जिसको हमने गोल्डन, अ, कलर का नाम दिया, जो गोल्डन कलर उसका शो हो रहा था, उसी तरह से यहाँ पर भी डिफरेंट पिगमेंट्स जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। सेल वॉल अगर प्रेजेंट है तो कंपोज्ड होगी सेवरल स्टिफ सेल्यूलोजिक प्लेट से, ठीक है, on outer surface which is called the theca and lorica. कुछ इस तरह से हमें ये समुद्र के अंदर जो है वो देखने को मिलते हैं। जो मरीन एनवायरनमेंट होता है उसके अंदर हमें ये देखने को मिलते हैं। फिगर को जरा ध्यान से देखें इस तरह से। सेल वॉल अगर प्रेजेंट होगी, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सेल वॉल अगर प्रेजेंट होगी तो this is compose of several stiff cellulosic plate से, ठीक है। एल्गे शो कर रहा है ना प्रॉपर्टी इस तरह से। स्टोर्ड फूड की अगर मैं बात करूँ तो इसका जो स्टोर्ड फूड है वो स्टार्च हो सकता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। सेलुलोज है तो इस, इस पॉइंट से मेरे को ये चीज़ लगा कि, अ, शेयर करनी चाहिए यहाँ पे। तो स्टोर्ड फूड जो है बच्चों, स्टोर्ड फूड की अगर हम बात करें तो वो क्या हो सकता है, स्टार्च जो है इनका स्टोर्ड फूड हो सकता है, ठीक है जी। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक जो हम देख रहे हैं यहाँ पे, characteristic photosynthetic pigments are chlorophyll A, C, alpha carotene and xanthophylls जो है वो इसके क्या है, कैरेक्टरिस्टिक फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स हमें देखने को मिलते हैं। Majority of them are motile and flagellated. देखिए नाम से ही पता लग रहा है, मैंने आपको बोला था कि डायनोफ्लैजिलेट्स, तो नाम से ही पता लग रहा है कि ये जो है कैसे होंगे, इनकी बॉडी में फ्लैजिला जो है प्रेजेंट होंगे, और आप जानते हो कि मोटाइल है तो यानी कि जो मूवमेंट को शो कर रहे हैं, किसको शो कर रहे हैं, मूवमेंट को शो कर रहे हैं। Usually the cells possess two flagella, ज्यादातर हम अगर देखें इनको तो हमें दो फ्लैजिला जो है इनकी बॉडी के अंदर देखने को मिलेंगे, ठीक है, दो फ्लैजिला देखने को मिलेंगे। अच्छा, जब आप कभी देखते हो, एक छोटा सा पॉइंट यहाँ पे डिस्कस करूंगा, जब आप कभी देखते हो सीलिया और फ्लैजिला को, ठीक है, जब आप देखोगे किसको, सीलिया और फ्लैजिला को, जब हम देखेंगे सीलिया एंड फ्लैजिला के बारे में बात करेंगे तो एक छोटा सा डिफरेंस यहाँ पे बता रहा हूँ, क्योंकि बच्चों आप लोग ये जो जीव पढ़ोगे ना, इन ऑर्गेनिजम्स में आप सीलिया और फ्लैजिला को देखते हो, ठीक है, सीलिया और फ्लैजिला को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं, इसलिए एक छोटी सी नॉलेज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। फ्लैजिला के नंबर्स जब भी आप एक डिफरेंस ध्यान रखना, अगर मैं इनको नंबर्स के बिहाफ पे डिवाइड करूँ बच्चों, तो नंबर्स के बिहाफ पे सीलिया नंबर्स में ज़्यादा होते हैं और फ्लैजिला जो होते हैं वो नंबर्स में कम होते हैं। एरो नीचे मतलब नंबर्स जो है वो कम शो कर रहा है। जैसे कि आप पैरामीशियम इसके अंदर पढ़ते हो, पढ़ोगे पैरामीशियम्स के बारे में जो प्रोटिस्टा के अंदर जब आप पढ़ते हो, पैरामीशियम की बॉडी के ऊपर लगभग लगभग ढाई हजार से ज्यादा सीलिया प्रेजेंट होते हैं, राइट। जबकि आप जब यूग्लेना देखोगे तो आप उनमें देखोगे इस तरह के, जब आप चीज देखोगे कि दो फ्लैजिला एक फ्लैजिला, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे बताना एक ठीक समझा कि जो सीलिया है वो नंबर्स में ज़्यादा होते हैं और फ्लैजिला जो है नंबर्स में कम होते हैं। दोनों में एक डिसिमिलैरिटी है ये। और अगर मैं सिमिलैरिटी की बात करूं तो दोनों में ही जो फ्लैजिला और सीलिया प्रेजेंट होते हैं वो फूड को कैप्चर करने में अपना रोल प्ले करते हैं, न्यूट्रिशन को लेने में अपना रोल प्ले करते हैं, मूवमेंट लोकोमोशन में अपना रोल प्ले करते हैं। तो ये सिमिलैरिटी हो गई। सो अगर आपसे, वैसे तो नॉट सो इंपॉर्टेंट, लेकिन नॉलेज के लिए आपको पता होना चाहिए कि यार सीलिया और फ्लैजिला में एक बेसिक सिमिलैरिटी और एक बेसिक डिसिमिलैरिटी क्या है। सिमिलैरिटी ये रही कि भाई दोनों ही के दोनों जो हैं अपना वो फंक्शन लोकोमोशन में और फूड को लेने में अपना रोल प्ले कर रहे हैं। जबकि डिसिमिलैरिटी की अगर बात करूं तो डिसिमिलैरिटी क्या है कि दोनों के नंबर्स जो हैं वो अलग अलग प्रेजेंट होते हैं। Asexual reproduction through the cell division by zoospore formation हमें देखने को इनके अंदर मिलता है, ठीक है। सेल डिवीजन और बाय द ज़ूस्पोर फॉर्मेशन जो है हमें देखने को मिलता है, ये इनका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, ध्यान रखना। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के पॉइंट को ध्यान रखिएगा, ठीक है। दो फ्लैजिला प्रेजेंट होते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ओके, एग्जाम्पल्स की अगर बात करें तो कभी आपने देखा हो कि ये बहुत आसानी से हम लोग देख सकते हैं। कभी आपने देखा हो डिस्कवरी वगैरह में या कभी किसी मूवी में कि समुद्र में हमें कुछ एक अलग सी लाइट दिखाई पड़ती है, कुछ अलग सी हमें लाइट जो है वो दिखाई पड़ती है, राइट। तो जिनको उनको रेड टाइड्स का नाम भी दिया जाता है, जैसे गोनियोलैक्स, गोनियोलैक्स, इनके जो एग्जाम्पल्स हैं वो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। एनसीईआरटी में आप लोग एग्जाम्पल पढ़ेंगे। And these are responsible for red color of the red tides and also poisonous to marine vertebrates like fishes. ये एक तरीके से उनके लिए जहर का काम करते हैं, पॉइजन का काम करते हैं। किसके लिए? जो फिशेज हैं, जो आ, मतलब जो वर्टिब्रेट फिशेज हैं उनके लिए आ, जहर का काम करते हैं। गोनियोलेक्स पॉइजन प्रेजेंट होता है इनकी बॉडी में, अगर वो उनको ईट करते हैं, उनको खाते हैं, क्योंकि छोटे जीव हैं तो वो मछलियाँ जो है वो इनके ऊपर ही डिपेंड रहती हैं, छोटे जीवों पे, तो वो जब उनको खाते हैं तो पॉइजनस का उनके लिए काम करते हैं। Gonyaulax responsible for red Colour of red tides in the sea, right, और उसके लिए मरीन का काम करता है। उसके अलावा गोनियोलेक्स के अलावा जैसे नॉक्टिल्यूका, राइट, ये एक बहुत, इसको हम सी घोस्ट के नाम से भी जानते हैं, ध्यान रखिएगा, और सबसे पुराना है। जब इसको पहली बार देखा गया था तो लोगों को ऐसा लगा कि समुद्र के अंदर क्या है, भूत है, घोस्ट है, ठीक है। जब इसको पहली बार देखा गया तो इस लोगों ने ऐसा समझा कि जब ये पहली बार देखा गया तो समुद्र के अंदर क्या है, घोस्ट है। घोस्ट मतलब कि भूत है, भाई ये क्या चीज़ चमक रही है ऐसी। तो ये बायोल्यूमिनेसेंस प्रॉपर्टी शो करता है। इनकी बॉडी में स्पेशल टाइप के प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं जिसको हम बोलते हैं ल्यूसीफेरिन। क्या नाम देते हैं बच्चों? Luciferin. This is just for your knowledge bank, luciferin. तो एक स्पेशल टाइप का बॉडी में मैकेनिज्म प्रेजेंट होता है और उस मैकेनिज्म की वजह से, यानी कि जो ल्यूसीफेरिन ये एक टाइप का प्रोटीन होता है बच्चों, ध्यान रखिएगा, और ये उस मैकेनिज्म की वजह से जो है लाइट इमिट करते हैं। आम भाषा में कहूँ तो जैसे आपने जुगनू देखा होगा, हाँ वो जुगनू इनसे अलग है, वो एक हवा में रहता है और ये जो है आपके समुद्री समुद्री जीव हैं। तो बच्चों जैसे वो वहाँ पे भी एक स्पेशल मैकेनिज्म होता है उनकी बॉडी में जो लाइट इमिट करना, बायोल्यूमिनेसेंस। बायो मतलब, बायो मतलब होता है लिविंग, है ना, बायो मतलब क्या हो गया, वर्ड रिलेट कर रहा है लिविंग से, और ल्यूमिनेसेंस जो है वो किससे रिलेट कर रहा है, ल्यूमिनेंस। ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट होते हैं, ल्यूमिनस और नॉन ल्यूमिनस। ल्यूमिनस मतलब जो लाइट इमिट करते हैं, तो यानी ये क्या वर्ड किससे रिलेट कर रहा है, लाइट इमिट करने वाले, ठीक है, जो लाइट इमिट करते हैं उनको बोलते हैं बायोल्यूमिनेसेंस। तो ये प्रॉपर्टी शो करते हैं, इनको सी घोस्ट का नाम भी दिया गया है नॉक्टिल्यूका। तो ये प्रॉपर्टी जो थे बच्चों वो शो करते थे, इसलिए उनको नाम इस तरह का दिया गया। आई होप कि आपको ये चीज़ जो है बहुत अच्छे से समझ आई हो, ठीक है, डायनो फ्लैजिलेट्स की, राइट। चलिए देन हम इसमें बात करते हैं किसके बारे में, यूग्लेनॉइड्स के बारे में, क्या होते हैं यूग्लेनॉइड्स और किस तरह की प्रॉपर्टी जो है ये शो करते हैं, ठीक है जी। चलिए तो सबसे पहले इंक्लूड्स द यूग्लेना, आपको दिख रहा होगा ये जो ये फिगर बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये कई बार जो है बनी आ जाती है और पूछते हैं कि ये कौन है, इसका अता पता लापता बिल्कुल आपको लापता नहीं होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए। Then includes the euglena, euglena like flagellate protist of stagnant fresh water. कहाँ मिलते हैं ये? स्टेगनेंट फ्रेश वाटर में। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो मैं आपको बताता हूँ कि क्या पता होना चाहिए आपको, हैबिटेट के बारे में पता होना चाहिए कि वो मिलता कहाँ है जी। तो कहाँ मिलेगा? स्टेगनेंट मतलब जो रुका हुआ होता है, स्टेगनेंट मतलब रुका हुआ, ठीक है, स्टेगनेंट मतलब रुका हुआ फ्रेश वाटर जो होता है वहाँ। सेल्यूलोजिक सेल वॉल एब्सेंट होती है बच्चों, ये सवाल पूछा जाता है, मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था जब बेसिक कैरेक्टर्स में आपको बता रहा था। Body is covered by a thin flexible proteinaceous pellicle, ultra important है, ध्यान रखिएगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सवाल कई बार नीट में जो है पूछा जाता है।
Have two flagella, usually one long and one short. आप देख सकते हो कि एक जो है हमें लॉन्ग फ्लैजिला देखने को मिल रहा है और दूसरा जो है हमें कैसा एक शॉर्ट फ्लैजिला जो है देखने को मिल रहा है। अभी मैंने आपको बेसिक प्रॉपर्टी बताई कि फ्लैजिला किस तरह से अपना रोल प्ले करते हैं, दोनों में डिफरेंस क्या है, सारी चीज़ें जो थी हमने यहाँ पे अभी बात की थी। इसके अलावा एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि ये जो है आपको स्टेगनेंट वाटर के साथ साथ ब्रैकिश वाटर में भी देखने को मिलते हैं। जो आपके खारा पानी होता है ना, ब्रैकिश वाटर, उसके अंदर भी देखने को मिलते हैं। ब्रैकिश वाटर, मैं बता रहा हूँ बात यहाँ पे, दो flagella, stagnant water, brackish water में भी cellulosic cell wall absent, pellicle present होती है, पेलिकल से मेडअप होती है। This point is very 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 important, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये लेयर जो होती है ना, पेलिकल जो है, ये कोई प्रोटेक्शन एक तरीके से बॉडी को कवर कर रही है, सिर्फ कोई बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं करती, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। <coughs> तो ये एक बात हुई हमारी इसके बारे में। देन न्यूट्रिशन कैसा होता है? होलोफाइटिक होता है। न्यूट्रिशन जो हमें देखने को मिलता है इसके अंदर कैसा है? न्यूट्रिशन इज होलोफाइटिक और फोटो ऑटोट्रॉफिक। होलोफाइटिक जो न्यूट्रिशन है वो कैसा है? फोटो ऑटोट्रॉफिक होता है, जो प्लांट्स हमें शो करते हैं ना, which have pigment of the that of higher plant. जो पिगमेंट हमें प्लांट्स के पास देखने को मिलता है, नाम से ही पता लग रहा है आप लोगों को, है ना जी। फोटो का मतलब जो लाइट, फोटो मीन्स हो गया आपका जो लाइट शो कर रहा है। उसके अलावा ऑटोट्रॉफिक मतलब जो सेल्फ न्यूट्रिशन बनाते हैं, और सेल्फ न्यूट्रिशन कौन बनाते हैं ये चीज़ आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आप इतने भी छोटे नहीं हैं, ये चीज़ आप जानते हैं। किसके बारे में बात हो रही है यहाँ पे? हायर प्लांट्स के बारे में। रिजर्व फूड मटेरियल की अगर बात करूँ तो पैरामाइलन जो होता है इनका, वो एक रिजर्व्ड फूड मटेरियल होता है, ठीक है जी, उसको बोलते हैं हम पैरामाइरॉन, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये विटेकर की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक थी, फॉर काइंड योर इन्फॉर्मेशन, जो उन्होंने इनके बारे में हमें बताया, इन यूग्लीनास के बारे में हमें बताया, right. Under favourable condition they multiply by, under favourable condition they multiply by longitudinal binary fission. अब दो तरीके से होगा ना, या तो वो हमें ट्रांसवर्स देखने को मिलता है, दो चीजें आप पढ़ते हैं, एक होता है ट्रांसवर्स सेक्शन, दूसरा आप पढ़ते हैं एल एस यानी कि लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन। लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन की बात करूँ तो इस तरह से डिवीजन हुआ, ट्रांसवर्स सेक्शन की बात करूँ तो इस तरह से डिवीजन हुआ। तो यहाँ पे हमें कैसा देखने को मिल रहा है, multiply by longitudinal binary fission, यानी लॉन्गिट्यूडनली कटेगा और दो पार्ट के अंदर डिवाइड हो जाएगा। Sexual reproduction has not yet been prove, अभी तक यहाँ पे हमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो नहीं देखने को मिला है। दैट पॉइंट इज इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा। नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, इसलिए बोल रहा हूँ, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। दूसरा मैंने कहा कि आर एच विटेकर की बिगेस्ट अचीवमेंट में से एक है जिन्होंने उसमें क्लासीफाई किया यूग्लेना को और रखा प्रोटिस्टा में, बिकॉज ये एक यूनिसेलुलर जो है एक यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है जो अभी तक शुरुआत से हम लोग बच्चों पढ़ते आए हैं, ठीक है। तो ये एक बिगेस्ट अचीवमेंट मैं मानता हूँ किनकी, प्रोफेसर साहब विटेकर की। क्या है ये एक बिगेस्ट अचीवमेंट किसकी, विटेकर साहब की, आर एच विटेकर साहब की बड़ी अचीवमेंट है ये, ठीक है। रखा उन्होंने इसको इस किंगडम के अंदर। बच्चों ये इस तरह का Euglena one of the important and the best example जो इसका हमें देखने को मिलता है। इसकी एक शॉर्ट फ्लैजिला, एक लॉन्ग फ्लैजिलम, राइट, और गोल्जी बॉडी इसके अंदर, pellicle layer which is important, and the chloroplast pigment जो ये फोटोसिंथेटिकली एक्टिव जो हमें देखने को मिल रहा है इस वजह से टेल रीजन, और पैरामाइलॉन जो इसका एक स्टोर्ड फूड होता है, that is the stored food of this phylum. क्या होता है ये, इसका स्टोर्ड फूड जो हमें देखने को मिलता है, membrane bound like cell organelles present होते हैं, mitochondria and endoplasmic reticulum, Golgi body, right. ये कुछ स्ट्रक्चर जो है हमें इसके अंदर देखने को मिलते हैं। तो बच्चा लोग ये कुछ बात की हमने kingdom protista की। अब जो हम बात करेंगे स्लिमॉइड्स प्रोटिस्ट कैसे होते हैं, उसके अलावा जितने भी जो प्रोटोजोआ प्रोटिस्ट होते हैं वो किस तरह की प्रॉपर्टी शो करते हैं या क्या उनके जनरल कैरेक्टर्स होते हैं, इस लेक्चर में हम वो सारी बातें जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्लिम मोल्ड्स के साथ। क्या होते हैं ये स्लिम मोल्ड्स, इनके जनरल कैरेक्टर्स के बारे में जानते हैं। देखिए कॉमनली अगर मैं कहूँ स्लिम मोल्ड्स को हम लोग फंगस एनिमल्स या फिर सेप्रोफाइटिक प्रोटिस्टा शो करते हैं। ये कुछ कैरेक्टर जो हैं ये फंगस वाले शो करते हैं, राइट। कुछ कैरेक्टर जो इनके मैच करते हैं वो फंगस से शो कर, मैच करते हैं, इसीलिए इनको हम किसका नाम देते हैं, इसीलिए हम इसको फॉल्स फंजाई का नाम भी देते हैं। आप पढ़ेंगे इनको हम फॉल्स फंगस का नाम भी देते हैं। That means they are also known as by the name of false fungi. क्यों? क्योंकि ये कुछ फंगस के कैरेक्टर्स जो हैं उनको शो करते हैं। कॉमनली कॉल्ड, कॉमनली जब हम इनकी बात करें तो they are commonly called fungus animals और सेप्रोफाइटिक प्रोटिस्ट। अब सेप्रोफाइटिक प्रोटिस्ट वो हो गए ना जो डेड डिकेइंग ऑर्गेनिजम्स के ऊपर हमें देखने को मिले। कोई भी पार्ट्स हो सकते हैं डेड डिकेइंग, कोई प्लांट का पार्ट हो सकता है, कोई एनिमल हो सकता है, जहां पे हमें ये देखने को मिलते हैं, right. So the slime moulds grow on decaying vegetation. कहां ग्रो कर रहे हैं ये? डिकेइंग वेजिटेशन पे। They grow on decaying vegetation, engulfing organic matter, quite common on lawns and moist field. आसानी से हमें मॉइस्ट प्लेसेस पे ये देखने को मिल सकती है। पिक्चर देखिए जरा ध्यान से, कितनी खूबसूरत पिक्चर है।
इस पिक्चर में आपको ये कोई स्टेम देखने को मिल रहा होगा, ये भी कोई स्टेम का पार्ट है जो हमें थोड़ा सा मॉइस्ट देखने को मिल रहा है। आपने आसानी से अगर आप कभी हिली रीजन्स में गए हो या फिर आपने कभी कहीं मॉइस्ट प्लेसेस पे अपने आसपास, घरों के आसपास कहीं देखा हो, ये बहुत कॉमनली आप लोगों ने देखा होगा। अगर आप ऑब्जर्वेशन आपने अगर कभी की हो तो ये तो बड़ा आसानी से इस तरह की पिक्चर आपने <coughs> देखी देखी होगी बच्चों, राइट। तो दे ये मॉइस्ट फील्ड्स में हमें देखने को मिलते हैं, तो आसानी से ग्रो करते हैं डिकेइंग वेजिटेशन पे and engulfing on organic matter and that are quite common lawns and moist fields, जैसे कि हमने बात की। ये पिक्चर्स आपको बहुत आसानी से देखने को मिल सकती हैं, अगर अपने आसपास नहीं देखा होगा तो जरा ऑब्जर्वेबल बनिए। आप एक साइंस के स्टूडेंट हैं तो आपकी ऑब्जर्वेशन अच्छी होनी चाहिए, आप ऑब्जर्वेशन अच्छी होनी चाहिए, राइट। आसपास की चीज़ों को लेके सारी चीज़ें आपके मोस्टली जो है आपको आसपास आपके देखने को मिल जाती हैं, लेकिन बशर्त कि आपकी ऑब्जर्वेशन कितनी अच्छी है बच्चों। सेल वॉल एब्सेंट होता है इसमें, यही एक पॉइंट है जिसकी वजह से हम इसको फॉल्स फंजाई कहते हैं। हाँ, कुछ स्टेज में हमें सेल वॉल एक देखने को मिलते हैं अगर हम एसेक्सुअल स्टेज की बात करें, लेकिन वैसे यूजुअली हम देखें इसके अंदर तो सेल वॉल हमें इसमें एब्सेंट देखने को मिलती है। बट जो स्पोर्ट्स इसके बनते हैं वहां पर इनके पास सेल्यूलोजिक सेल वॉल हमें देखने को मिलती है। हम क्यों इसको फॉल्स फंजाई का नाम दे रहे हैं, क्योंकि इसके जो कैरेक्टर्स हैं वो सारे कैसे मिल रहे हैं, फंगस से मिल रहे हैं। उसके अलावा यहाँ पर कुछ स्टेज ऐसी होती है इसकी जहां हमें स्पोर्ट्स जैसे इनके प्रेजेंट होते हैं, उन स्पोर्ट्स में बाहर हमें सेल्यूलोजिक सेल वॉल जो है वो देखने को मिलती है। जब हम बात करते हैं अंडर सूटेबल कंडीशन की, they form an aggregation which is called plasmodium. ये क्या होता है, जब हम बात कर रहे हैं इसकी सूटेबल कंडीशन की, तो एक एग्रीगेशन, एक स्ट्रक्चर फॉर्म करती है जिसको हम नाम देते हैं किसका, प्लाज्मोडियम का। और बच्चों ये जो प्लाज्मोडियम होता है ये विदाउट सेल वॉल हमें देखने को मिलता है। कुछ इस तरह से मानिए कि ऐसा कुछ स्ट्रक्चर जो है इसका हमें देखने को मिलता है। ये एक स्ट्रक्चर हो गया और इसके सराउंडिंग एक लेयर मान लीजिए जिसको हम स्लिम लेयर बोलते हैं, स्लिम मोल्ड्स बोलते हैं ना, एक स्लिम लेयर प्रेजेंट होती है इसके सराउंडिंग, इसलिए हम इनको स्लिम मोल्ड्स का नाम देते हैं। तो राइट, ये मान लीजिए कि ये जो है इसकी एक स्लिम लेयर हो गई, स्लाइम लेयर जिसको हम नाम देते हैं बच्चों, ठीक है। ये जो लेयर होगी दूसरी वाली, ये इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गई, ये इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गई और अंदर जो है इसकी बॉडी में कुछ न्यूक्लियस जो है हमें वो देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। जो न्यूक्लियस हमने इसकी बॉडी के अंदर इसके बता दिए, राइट। तो स्लिम लेयर, प्लाज्मा मेम्ब्रेन और न्यूक्लियस हो गए। और न्यूक्लियस भी कैसे होंगे बच्चों, ये जो न्यूक्लियस होंगे ये कैसे हो गए, डिप्लॉन्टिक, ठीक है, टू एन, राइट। तो ये डिप्लॉन्टिक हो गए आपके, ठीक है, डिप्लॉन्टिक हो गए। ये एक स्ट्रक्चर है आपका, जो एक रफ स्ट्रक्चर बनाने के लिए आप प्रैक्टिस के लिए इसको जरूर देखें अपनी, आपको पता होना चाहिए कि इस तरह से हम लोग बात कर रहे हैं। अब ये क्या है, ये जो हम यहाँ प्लाज्मोडियम को डिस्कस कर रहे हैं ना, without cell wall, they have multi nucleated stage. क्या है ये, विदाउट सेल वॉल। मैं यहां लिखता हूं, जरा ध्यान रखिएगा, ये इसके लिए लिख रहा हूं मैं, ठीक है, without cell wall, without cell wall multi nucleated stage, multi nucleated stage, and that stage is called, that stage is called plasmodium. क्या बोलते हैं हम इसको, प्लाज्मोडियम का नाम देते हैं। डेफिनेशन आती है बच्चों, इसलिए मैंने आपको देखिए पूरा लिख दिया है यहाँ पे, विदाउट सेल वॉल, ध्यान रखिएगा कैसे स्टेज, मल्टी न्यूक्लिएटेड स्टेज, जिसको हम नाम दे रहे हैं किसका, प्लाज्मोडियम का नाम दे रहे हैं, ठीक है जी। तो ये आपकी एक मल्टी न्यूक्लिएटेड स्टेज है बच्चों, जहां पे आपको बहुत सारे न्यूक्लियस जो है वो देखने को मिल रहे हैं। कैसे हैं ये, दे आर डिप्लॉन्टिक। कैसे हैं nucleus, they are diplontic, right. चलिए, तो cell wall absent, spores have cellulosic cell wall, under suitable conditions they form an aggregation and this aggregation is called plasmodium. Is that clear my point? ठीक है, और ये चीज आपको पता होनी चाहिए। ये डायग्राम जो है ये मैंने आपको, हाँ ये शायद आपको बुक्स वगैरह में, एनसीईआरटी वगैरह में बच्चों ना मिले, ये मैंने आपकी प्रैक्टिस के लिए एक बनाया है जिससे कि आप इस तरह से समझ सके कि यहाँ पे सेल वॉल जो है वो प्रेजेंट नहीं है। लेकिन हाँ, लेकिन हमारे पास यहाँ पे स्लिम लेयर प्रेजेंट है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास स्लिम लेयर प्रेजेंट है। तो बच्चों मैंने जो नाम दिया कि बाकी के जो कैरेक्टर्स हैं इसके सारे मैच करते हैं, फंगस से कैरेक्टर्स जो है मैच करते हैं, सिवाय किसके, सेल वॉल के। तो सेल वॉल प्रेजेंट नहीं है इसलिए कुछ स्टेज में, इसलिए हम इसको क्या नाम दे रहे हैं, फॉल्स फंजाई का नाम देते हैं, ठीक है जी। चलिए, during unfavourable conditions somatic stage forms a fruiting body. क्या कर रहा है, फ्रूटनिंग बॉडी बना रहा है। यानी अच्छा, जो बॉडी फ्रूट देती है उसको फ्रूटनिंग बॉडी बोलते हैं, जो बॉडी फ्रूट दे रही है उसको फ्रूटिंग बॉडी, बिल्कुल भी नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप फ्रूटनिंग बॉडी समझ के सोचो कि भाई जो बॉडी, अ, फ्रूट दे रही है उसको हम फ्रूटनिंग बॉडी का नाम दे रहे हैं, राइट। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, राइट। कैसी होती है फ्रूटनिंग बॉडी, देखिए कुछ इस तरह से, हम देखेंगे कुछ ऐसा कुछ स्ट्रक्चर, हम एक रफ स्ट्रक्चर जो है बच्चों वो बनाएंगे, ठीक है। हम एक रफ स्ट्रक्चर जो है, एक हम रफ स्ट्रक्चर को यहाँ पे फॉर्म करेंगे, ठीक है। ये जो है इसका एक रफ स्ट्रक्चर हम लोग तैयार कर रहे हैं, राइट। अब इसके सराउंडिंग हमें एक लेयर देखने को मिलेगी, ठीक है। मैंने एक लेयर बना दी, जैसा मैंने प्रीवियस स्ट्रक्चर बनाया था कुछ वैसा ही नहीं लग रहा आपको? ये बताइए कि कुछ वैसा सा ही स्ट्रक्चर ये नहीं देखने को मिल रहा हमें, है ना। इसके अंदर प्रेजेंट होंगे आपके स्पोर्स, ठीक है। इसके अंदर बना दिए हमने इसके स्पोर्स। स्पोर्स किसके अंदर होते हैं? स्पोर्स होते हैं स्पोरेंजियम के अंदर। तो यानी बाहर ये जो लेयर है येलो वाली, ये लेयर कौन सी होगी बच्चों? करेक्ट, स्पोरेंजिया। ये जो लेयर होती है हमारी, इसको हम बोलते हैं क्या? स्पोरेंजिया। और इस स्पोरेंजिया को जिसके अंदर स्पोर प्रेजेंट है, ये हो गई स्पोरेंजिया, जिसको हम दूसरा नाम क्या देते हैं? फ्रूटनिंग बॉडी। क्या नाम देते हैं बच्चों इसको? फ्रूटिंग या फ्रूट, जो फ्रूटिंग बॉडी है हमारी, हम इसको फ्रूटिंग बॉडी का नाम देते हैं, फ्रूटिंग बॉडीज, ठीक है। ये बाहर वाला स्ट्रक्चर जो है ये क्या है आपका? ये स्पोरेंजिया है, ठीक है, जिसके अंदर इस आपके जो स्पोर्स हैं वो प्रेजेंट है। अच्छा सर, फिर ये जो व्हाइट कलर से आपने लेयर बनाई है ये क्या है? दिस इज सेल वॉल, ठीक है, जो कि कैसी होती है? म्यूसिलेजिनस भी हो सकती है, या फिर जिसको हम नाम देते हैं किसका? सेल्यूलोजिक, जो एक स्लिम लेयर होती है, है ना। कैसी होती है? स्लिम लेयर, जिसको हम नाम देते हैं, ये वो है, ठीक है। इज दैट क्लियर? तो स्पोरेंजिया, और स्पोरेंजिया के अंदर हैं आपके क्या, जो हमने रेड कलर से बनाए हैं, इसको क्या बोलते हैं? दीज आर कॉल्ड स्पोर्स। क्या बोलते हैं इसको? स्पोर्स का नाम हम लोग इसको देते हैं, ठीक है जी। अंदर वाले रेड वाले दिख रहे हैं ना, नजर आ रहे हैं ना, अलग कलर से बनाए, जानता हूं डार्क है लेकिन अलग कलर से बनाने जरूरी थे। तो ये हो गए आपके क्या? स्पोर्स। बाहर जो लेयर है वो कैसी होगी? म्यूसिलेजिनस लेयर, जिसको हम स्लिम लेयर का नाम भी देते हैं। चलिए मैं इसको लिख देता हूं, कैसी हो गई है हमारी म्यूसिलेजिनस।
ठीक है, म्यूसिलेजिनस या फिर जिसको हम सेल्यूलोजिक, सेल्यूलोजिक लेयर का भी नाम देते हैं। तो स्लाइम लेयर, ये जो स्टेज हमें देखने को मिलती है ना, कौन सी है ये? ये sporangia which produce spores which are dispersed by the air. ये कैसे डिस्पर्स्ड होते हैं? ये डिस्पर्स्ड होते हैं by the air, right, correct. तो during unfavourable conditions somatic stage forms fruiting body. This is their somatic stage जो ग्रोइंग इज, अभी ग्रो कर रही है वो। Sporangia which produces spores, this is the sporangia outside the body. उसकी बॉडी के बाहर आपको क्या देखने को मिल रहा है? एक आपको लेयर देखने को मिल रही है जिसको हम नाम दे रहे हैं किसका? स्लाइम लेयर का या स्लिम लेयर का, जो कि किससे मेडअप है? जो कि मेडअप है आपकी किससे? म्यूसिलेजिनस लेयर है, जिसको हम म्यूसिलेजिनस लेयर बोलते हैं या फिर जो सेल्यूलोजिक होती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये इस तरह से फंगस की तरह कैरेक्टर शो करती है इस स्टेज में। तो ड्यूरिंग अनफेवरेबल कंडीशन ये एक बात रही। उसके अलावा हम ये सारे जो कैरेक्टर्स थे आपके किसके थे? ये सारे स्लाइम मोल्ड्स जो होते हैं बच्चों, उन स्लाइम मोल्ड्स के कैरेक्टर्स थे। अब सवाल मन में आ रहा होगा कि क्या सर ये वाला जो डायग्राम है वो इंपॉर्टेंट है? नहीं, ये आपके एग्जाम में बनाने के लिए नहीं आता, लेकिन ये चीज आपको सिर्फ समझाने के लिए कि इस तरह के जो स्ट्रक्चर हैं हमें इसके अंदर देखने को मिलते हैं। बताइए, is that clear? Is that clear ना? चलिए, तो <clears throat> ये एक बात जो थी इसकी हमें, ठीक है जी, पता होनी चाहिए किसके बारे में, स्लिम मोल्ड्स के बारे में। आगे जो हम बात करते हैं इसमें प्रोटोजोआ प्रोटिस्ट के बारे में। प्रोटोजोआ जो थे सबसे पहले जो इनकी स्टडी की थी उन्होंने एंटन वैन लीवेनहॉक, राइट। कितनी सारी स्टडीज में इन्होंने अपना रोल प्ले किया है प्रोफेसर एंटन वैन लीवेनहॉक ने। जित इन्होंने बताया इनकी जो स्टडी थी उसके अकॉर्डिंगली कि ऑल आर हिटेरोट्रॉप्स, क्या है ये सभी हिटेरोट्रॉप्स हैं, they are dependent on other for their foods and live as a predator और दी पैरासाइट्स। किस तरह से लिव करते हैं? प्रीडेटर, मार के दूसरों को खाने वाले, दूसरों पे डिपेंड होने वाले, पैरासाइट्स भी दूसरों के ऊपर डिपेंड होने वाले पैरासाइट्स होते हैं ना, राइट। मारते नहीं है लेकिन ये लिविंग्स को मारते नहीं है, होस्ट को अपने मारते नहीं है, उसके ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं। वैसे ही they are believe to be primitive relatives of animals. ऐसा माना जाता है कि ये प्रिमिटिव रिलेटिव्स हैं किसके? एनिमल्स के, ऐसा माना जाता है। So they are believe to be primitive relatives of animals, ठीक है, एनिमल्स के प्रिमिटिव पहले के मतलब रिलेटिव जो है इनको ऐसा माना जाता है कि ये रिलेट करते हैं इनकी थ्योरीज के accordingly, professor Leeuwenhoek, Anton van Leeuwenhoek के अकॉर्डिंगली। देखिए कुछ इस तरह से, जैसे कि आपके कई पैरामीशियम्स हो गए, अमीबा हो गए, यूग्लेना हो गए। वैसे तो हम इसके चार क्लासेस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। So based on the locomotory organelle they group into Four major types, right, based on the locomotory organelles. Locomotory मतलब जो लोकोमोशन में इनको हेल्प करे, जैसे कईयों के पास सिलिया प्रेजेंट होंगे, कुछ के पास फ्लैजिला प्रेजेंट होंगे, राइट। फ्लैजिला और सिलिया पढ़ा था ना, किसमें हेल्प करते हैं? लोकोमोशन में, मूवमेंट में, फूड को कैप्चर करने में अपना रोल प्ले करते हैं इनके अंदर, राइट, न्यूट्रिशन को। So they are grouped into four major groups, चार, जैसे कि कुछ की यहाँ तीन की जो पिक्चर जो है यहाँ पे दिख रही है आपको। जैसे आप लोगों ने पैरामीशियम के बारे में पढ़ा है बच्चों, आप लोगों ने अमीबा के बारे में पढ़ा होगा, युग्लेना को डिस्कस किया होगा, अभी जैसे हमने युग्लेना के बारे में भी पढ़ा था, राइट। चलिए, तो based on the, so these are the protozoan protist. जैसे कि नंबर वन अमीबॉइड प्रोटोजोआन्स, आपने अमीबा के बारे में तो सुना ही होगा, और अमीबा की छोटी क्लासेस में आपने एक स्पेशल प्रोसेस के बारे में भी सुना होगा जिसको हम स्यूडोपोडिया का नाम देते हैं। स्यूडो मतलब फॉल्स एंड पोडिया मतलब फीट, तो स्यूडोपोडिया भी हमने पढ़ा है, राइट। हाँ बिल्कुल, मैं उन्हीं प्रोटिस्टा के बारे में यहां पर बात कर रहा हूं। तो कौन सा सबसे पहले है यहाँ पे? Amoeboid protozoa, right. So locomotion is by pseudopodia. किस तरह से करता है? स्यूडोपोडिया मतलब false feet. Pseudo means false, podia means feet, false feet जिसमें हमें देखने को मिलते हैं। They live in fresh water. कहां देखने को मिलते हैं हमें ये? फ्रेश वाटर में। क्या सिर्फ फ्रेश वाटर में? नहीं, लाइक सी वाटर में भी और मॉइस्ट सॉइल में भी हमें ये आसानी से देखने को मिल जाते हैं। तो ये क्या हुआ? ये हुआ बच्चों इनका हैबिटेट, ठीक है, हैबिट एंड हैबिटेट हुआ ये, राइट। तो हैबिटेट हो गया ये। Marine forms have silica shells on their surface. जो मराइन होते हैं उनकी बॉडी पे क्या प्रेजेंट होती है? हैव सिलिका शेल। शेल्स मतलब जो कवरिंग हो गई ना, जैसे हमने पढ़ा था वहां पे भी सोप बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर, जब हम क्राइसोफाइट्स को डिस्कस कर रहे थे किस तरह से इंडिस्ट्रक्टिबल्स उनकी जो लेयर होती है बॉडी की वो हमें देखने को मिलती है जब हमने क्राइसोफाइट्स को डिस्कस किया था। तो हमने शेल देखी थी, सेल वॉल जो थी जिसको हम बोल रहे थे कि सिलिका से मेडअप होती है, डायटम्स जिनको हमने नाम दिया था chief producer of the ocean जिसको हमने कहा था, करेक्ट, याद आया ना, right. So marine forms have silica shells on their surface, right, protection हम एक तरह से कह सकते हैं। अब जैसे अमीबा देखिए आप, अमीबा में जैसे आपका एक तरीके से हम बोले कि ये मोनोजेनेटिक पैरासाइट्स है, एंटाअमीबा हिस्टोलाइटिका, राइट। एंटाअमीबा जो इसके जीनस होगा, हिस्टोलाइटिका जो है इसके स्पीशीज के बारे में बात की जा रही है। So they are monogenetic parasites which resides in the upper part of the large intestine in human beings. तो एक तरीके का ये देखिए पैरासाइटिक नेचर जो है शो कर रहा है। कहां मिलेगा?
The upper part of the large intestine in the human beings में। तो ह्यूमन क्या हो गया, एक तरीके से इसका वो होस्ट हो गया, राइट। तो that is called the amoebic dysentery show करता है ये डिजीज, याद रखनी है, दैट इज इंपॉर्टेंट, पहले बता रहा हूं। सवाल जो है यहां से अमीबॉइक डिसेंट्री वाले पोर्शन से बन जाता है, तो राइट इसका नाम आपको पता होना चाहिए किस तरह का है ये आपका प्रोटोजोआ जो प्रोटिस्ट है अमीबॉइड जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, तो नाम हमें पता होना चाहिए, एग्जाम्पल हमें पता होना चाहिए। तो ये होस्ट हो गया इसका, एक तरीके से हम बात कर रहे हैं किसकी, कि ये जो है ह्यूमन हो गया यहाँ पे इसका होस्ट। दूसरा फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोआस, फ्लैजिलेटेड मतलब जिनकी बॉडी पे फ्लैजिला प्रेजेंट है, they are called the flagellated protozoa. आप देखिए यहाँ पे they have the free flagellum, right, parabasal body है इसकी, ये पैलिकल्स प्रेजेंट हैं और हमें सिर्फ बात करनी है फ्लैजिलम के बारे में। So the body have the attached flagellum, tail region पे देखें इधर तो फ्री फ्लैजिलम हमें देखने को मिलेगा। सो लोकोमोशन जो होगा बेसिकली कैसे कर पाएगा, by the flagella. They are may be free living और द पैरासाइटिक। अब देखो फ्री लिविंग भी हो सकते हैं या फिर पैरासाइटिक भी। फ्री लिविंग मतलब अपने ही धुन में मस्त है, फ्री लिविंग से मतलब है कि उसको किसी होस्ट की जरूरत नहीं है। दूसरी तरफ पैरासाइटिक की जब हम बात कर रहे हैं तो जहां पे उसको होस्ट की रिक्वायरमेंट होती है। So they may be free living और पैरासाइटिक। जैसे फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोआन्स की बात करें, ट्राइपेनोसोमा, राइट, तो they are digenetic parasite causing African sleeping sickness. ये डिजीज है, ये पूछी जाती है कि किसकी वजह से होती है, तो ट्राइपेनोसोमा आपको एग्जाम्पल के तौर पे याद रखना है। यहां से एग्जाम्पल्स वगैरह कई बार बच्चों NEET में मैंने देखे हैं कि इस लास्ट वाले पोर्शन से ना एग्जाम्पल एक दो पूछे गए हैं और डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। डायरेक्ट में यही आपसे पूछा जाता है कि जैसे African sleeping sickness caused by the which protozoa, flagellated है या नहीं है, कुछ पॉइंट्स आ जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि ये फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोआ है ट्राइपेनोसोमा। सिलिएटेड प्रोटोजोआ, अब जिनकी बॉडी पे सीलिया प्रेजेंट है सर वो सिलिएटेड हुए, करेक्ट, तो यानी कि लोकोमोशन में हेल्प करेगा क्या, उसकी बॉडी का सीलिया जो उसकी बॉडी पे प्रेजेंट है, right. Aquatic actively moving organism कैसे होते हैं, एक्वेटिक होते हैं, यानी कि जो इसका हैबिटेट हो गया वो हमें कैसा देखने को मिल रहा है, हैबिटेट जो हो गया इसका वो एक्वेटिक हो गया। एक्टिवली मूविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, ऐसा नहीं है कि एक जगह कांस्टेंट रहे या फिर स्टैग्नेंट रहे, तो कॉन्स्टेंटली कैसे हैं ये एक्टिवली मूविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं। सिलेटेड प्रोटोजोआ में they have a cavity which is called the gullet. Gullet क्या करती है, that opens to the outside the body cell या फिर outside the cell surface. Cavity है, they have a cavity region जिसको हम गलेट का नाम देते हैं फूड के लिए, right. Coordinated movement of the cilia causes the water laden to food into the steered into the gullet. तो गलेट यानी कि जो हेड एक तरीके से हेल्प करता है इनकी बॉडी में एक घेरने में, बॉडी के बाहर की तरफ हमें देखने को मिलता है और फूड को अंदर लेके जाने में अपना रोल प्ले करता है। स्पेशली जैसे पैरामीशियम आपने देखा होगा तो वहां से वो फूड वैक्यूल्स तक पहुंचाने में हेल्प करता है। तो ये गलेट जो होते हैं ना, गलेट इनकी बॉडी में बच्चों फूड ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करते हैं। किसमें?
फूड ट्रांसपोर्टेशन में फूड को कैप्चर करने में अपना रोल प्ले करते हैं, फूड ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है। जो भी न्यूट्रिएंट्स वगैरह ये लेते हैं उनके ट्रांसपोर्टेशन में ये अपना रोल प्ले करते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है जी। तो फूड ट्रांसपोर्टेशन में काम हो गया, फूड को कैप्चर करने में कह सकते हैं अपना रोल प्ले करता है, आसानी से फूड वैक्यूल्स तक पहुंच जाए उसमें ये मार्गदर्शन करते हैं एक तरीके से, आसान भाषा में कहूं तो मार्गदर्शन करते हैं, राइट। चलिए, सो <clears throat> जैसा कि हम ये देख सकते हैं आप लोग इसमें बच्चा ये गलेट आपको दिख रहा है ना, जैसे कि ये गलेट यहाँ पे है, देखिए जरा बहुत सुंदर फिगर है, आसानी से समझ आएगा। देखिए सीलिया प्रेजेंट है। अच्छा एक मजे की बात बताऊं, क्या आपको पता है कि जो पैरामीशियम है इसकी बॉडी पे लगभग लगभग 2000 से ज्यादा सीलिया प्रेजेंट होते हैं। ये एवरेज है, कम से कम इतने सीलिया जो हैं वो इनकी बॉडी के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। किसकी बॉडी पे? जब हम बात करते हैं किसकी, जब हम बात करते हैं पैरामीशियम की, ये स्लीपर शेप लाइक स्ट्रक्चर जो इसका हमें देखने को मिलता है, यहाँ गलेट प्रेजेंट होता है। देखिए here we have the, they have oral groove region, यहाँ पार्टिकल्स हैं, देखो फूड पार्टिकल्स है बच्चों, ध्यान से दिख रहा होगा आपको, बहुत अच्छा डायग्राम है, आसानी से समझ आएगा। फूड पार्टिकल्स ये प्रेजेंट हो गए यहाँ पे, राइट। अब देखो ओरल ग्रूव्स जो है वो इसको पार्टिकल्स को अंदर लेके जा रहे हैं, और गलेट, गलेट एक तरीके से इसको ट्रांसपोर्ट कराने में अपना रोल प्ले करता है, राइट। फूड वैक्यूल्स बॉडी के अंदर प्रेजेंट होते हैं जिसके पास आसानी से जाके फूड जो है वो पहुंच जाए और ये डाइजेशन के प्रोसेस अपनी स्टार्ट करते हैं। तो गलेट आसान वर्डों में कहूं तो गलेट जो है इसको ट्रांसपोर्टेशन में फूड को एक मार्गदर्शन देने में अपना रोल प्ले करता है। स्लीपर एनिमलक्यूल, यानी एनिमलक्यूल जो है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के लिए आता है बच्चों word, right. So paramecium slipper like shape है, इसलिए इसको स्लीपर एनिमलक्यूल बोला जाता है। Vorticella bell animalcule, देखो बेल शेप दिख रहा है बच्चों, ये बहुत आसानी से समझ आ रहा होगा कि कैसा है ये, ये बेल शेप हमें देखने को मिल रहा है। कैसा मिल दिख रहा है? बेल शेप्ड जो है हमें देखने को मिलता है, तो इसलिए इसको क्या नाम दिया जाता है, इसलिए इसको बेल एनिमलक्यूल बोला जाता है। तो बेल शेप्ड है ये, एक तरह से बेल शेप्ड है। तो ये कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं जिन पे सवाल जो है वो बन जाते हैं प्रोटोजोआ प्रोटिस्ट के बारे में। अगला स्पोरोजोआन्स प्रोटिस्ट जो होते हैं, स्पोरोजोआन्स लोकोमोशन एब्सेंट होता है, ये ध्यान रखिएगा क्वेश्चन, किनके अंदर लोकोमोशन एब्सेंट हमें देखने को मिल रहा है इन चारों में से। And infectious spores like stage in their life cycle. बच्चों मलेरिया के बारे में तो आप लोगों ने सुना ही होगा ना सर, बिल्कुल सुना है, बहुत अच्छे से जानते भी हैं, राइट। सो ये उसी के बारे में यहाँ बात हो रही है। स्पोरोजोआन्स स्टेज होती है ना उनके अंदर, स्पोरोजोआन्स स्टेज होती है बिल्कुल। Locomotion is absent, have infectious spore like stage in their life cycle, जैसे कि प्लाज्मोडियम, आप पढ़ते हैं ना प्लाज्मोडिक वाइवैक्स, प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम, राइट। ये स्टेजेस मतलब अलग अलग होती हैं, राइट। तो उन्हीं में से जैसे हम पूरे प्लाज्मोडियम के बारे में बात कर रहे हैं तो डाइजेनेटिक पैरासाइट, पैरासाइट मतलब जिसको होस्ट मीडियम की रिक्वायरमेंट हो। और इसमें तो वैसे भी दो होस्ट हमें देखने को मिलते हैं अलग अलग, जैसे कि जो ट्रांसपोर्ट करने में इसको रोल प्ले करता है फीमेल एनाफिलिस भी। खैर हम उतना वहां पे डिटेल में नहीं जा रहे हैं वहां पे, तो ये ध्यान रखिएगा। So a digenetic parasite causing malaria in human beings, they are intermediate और सेकेंडरी होस्ट और vector is the insect, right. Insect की हेल्प से जो है एक इंटरमीडिएट होस्ट या सेकेंडरी होस्ट हम इसको बोल सकते हैं जो अपना रोल प्ले करता है, फीमेल एनाफिलिस मस्कीटो। ये तो आपने सुना ही होगा ना इसके बारे में। तो ये आपके हो गए एक तरीके से स्पोरोजोआन्स, जो स्पोर्ट्स बना रहे हैं इसको बोल रहे हैं, इसलिए स्पोरोजोआन्स पैरा या प्रोटिस्ट, राइट। तो बच्चों ये सारी कहानी थी किसकी, जिसमें हमने बात की Kingdom Protista के बारे में। आई होप आपने कुछ चीजें Kingdom Protista में सीखी हो, मैंने आपकी कुछ हेल्प की हो। अब मैं मिलता हूं आपसे अपने नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हम लोग बात करेंगे किंगडम फंजाई के बारे में। तो देखते हैं क्या होगा किंगडम फंगस में, किस तरह के होंगे उसके बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स और कैसा हैबिटेट होगा, किस तरह से रिप्रोडक्शन करेगा, which is very very important. मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Thanks for watching.